हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम लोग बात करने वाले हैं import Underlicense or permit, राइट। ऐसे कौन-कौन से ड्रग हैं जिनको हम आयात कर सकते हैं लेकिन उसके लिए हमको प्रॉपर परमिशन की ज़रूरत पड़ने वाली है और प्रॉपर लाइसेंस होना चाहिए, then only it will be possible, otherwise we can not import it, right. तो बेसिकली ये होता क्या है, ये टॉपिक को हम मीनिंग को समझते हैं। It refers to the regulated process of bringing these products into a country which requires prior authorization from relevant governmental authorities. यह एक ऐसा प्रक्रिया है जिसमें हम किसी भी, अ, उत्पाद को दूसरे देश से मंगाते हैं और मतलब ऑर्डर करते हैं, इंपोर्ट करते हैं, जिसके लिए हमको, अ, पूर्व परमिशन लेना पड़ता है, पहले से ही हम उसको, अ, ऑथराइजेशन लेना पड़ता है किसी भी गवर्नमेंट अथॉरिटी से या फिर सरकार से अनुमति लेनी पड़ती है, तभी हम उसको मंगा पाएंगे। These ensures that the imported items meet safety, quality and legal standards before they distributed or sold. यह एक इस चीज़ को निर्धारित करता है कि जो भी मंगाया जाने वाला पदार्थ है या फिर उत्पाद है वह उसके सुरक्षा मापदंड पे और उसके, अ, मतलब, अ, क्वालिटी और उसके लीगल स्टैंडर्ड पे खरा उतर रहा है कि नहीं बिफोर दे डिस्ट्रीब्यूटेड, और उनको मतलब मार्केट में भेजने से पहले या फिर बेचने से पहले इस चीज़ को हम, अ, भली भांति अवलोकन कर लेंगे, then only it will be possible, otherwise they are not possible. तो इसमें आता है पहला नंबर में prescription drugs, right. Medications required prescriptions, for example anti cancer drugs, like anti cancer drug, the pembrolizumab, pembrolizumab require an import license from regulatory body, then only you can. अब ये ऐसा मतलब ये ऐसा ड्रग है जिसको ऐसी ही बेचा नहीं जा सकता, तो इस तरह के जो prescription ड्रग हैं उनको, आ, इंपोर्ट करने के लिए डेफिनेटली लाइसेंस की ज़रूरत पड़ेगी। उसमें पूरा डिटेल देना पड़ेगा, क्यों मंगाना चाहते हो, कितना मंगाना चाहते हो, किसके लिए मंगाना चाहते हो, where it is going to consume etcetera. दूसरा है कंट्रोल्ड सब्सटेंसेस, जिसके लिए भी लाइसेंस चाहिए। नारकोटिक पेन किलर्स, जिसमें आता है ऑक्सीकोडोन और morphine. These requires special permits due to their abuse and addiction chances. ठीक है, अगर उनको, आ, ऐसी ही बहुत ज़्यादा तादाद में मंगा लिया गया तो वो एब्यूज़ हो सकता है या फिर लोग उसको, आ, मतलब मिस यूज़ करेंगे और एडिक्टेड हो जाएंगे। And those who are even not suffering from pain they will also start using for the different other purpose, right. मतलब फन मिलने के लिए जो ड्रग्स लेते हैं ना, उनके लिए ये बोला जा रहा है। <coughs> थर्ड में है biological products, जैसे कि vaccine such as COVID nineteen vaccine need to take import permits to ensure safety and efficacy. तो आपको को कोविड के टाइम पे देखे होंगे कि बहुत सारे वैक्सीन्स दूसरे कंट्री से भी बन के आ रहे थे, जैसे मॉडर्ना और मतलब को कोवैक्स, है ना, कोविशील्ड ही तो अपना इंडियन था। तो ये क्या है, biological products हैं, इसमें लिविंग और डेड माइक्रो ऑर्गेनिज्म यूज़ होता है। उसमें कोरोना को ही डाला गया था ताकि हमारे इम्यून सिस्टम को मतलब एक इंट्रोडक्शन मिल जाए कि ये इस टाइप का वायरस, तो उसके लिए हम इम्यून डेवलप कर पाएँ। तो उसके सेफ्टी और इफिकेसी को ध्यान में रखते हुए बरोबर उसका परमिशन चाहिए, नहीं तो आप उसको ऐसे ही नहीं मंगा सकते just like a other goods. Okay, उसके बाद आता है आपका फोर्थ नंबर में innovative and new drugs, right. So innovative and new drugs जो भी है, इन्वेस्टिगेशनल ड्रग और जो ड्रग अभी मतलब अंडर कंसिडरेशन चल रहा है उनके लिए भी, तो इसमें आता है आपका newly developed drugs for rare diseases such as spin spin Spinraza, ठीक है, Spinraza that is the one of the drug for spinal muscular atrophy which requires approval before import, ठीक है। तो ये स्पाइनल मस्कुलर एट्रोफी के लिए जो स्पिनराजा जो ड्रग है जो कि रेयर डिजीज़ में यूज़ होने वाला है, और तो उस तरह के ड्रग के लिए हमको परमिशन लेने की ज़रूरत पड़ेगी। ओवर the counter drug में भी कुछ हैं जिनको हमको परमिशन चाहिए। Some OTC drugs containing pseudoephedrine may need an import license due to their potential use in manufacturing illegal substances. तो यह मतलब इलीगल चीज़ों को बनाने के लिए, ड्रग्स बनाने के लिए यूज़ होता है। तो कई बार क्या होता है, ओटीसी ड्रग होने के बावजूद भी इस ये चीज़ अगर उसमें मौजूद है तो उसके लिए हमको परमिशन लेना पड़ेगा, नहीं तो इसको इसके नाम से मंगा लेते हैं ओटीसी है करके, और they may be using for the some other illegal manufacturing, ठीक है। तो उसके बाद आता है सातवां छठवां नंबर में cosmetic products like skin creams containing hydroquinone और retinoids need import permits to ensure safety, ठीक है, ये सबको import permit की ज़रूरत पड़ती है। उसके बाद सातवां नंबर में है आपका herbal and ayurvedic medicines. Certain traditional herbal remedies require permits to ensure free from harmful contaminants. ऐसा नहीं है कि herbal और ayurvedic ड्रग है तो उसको कहीं से भी मंगा दिए या कहीं भी भेज दिए, है ना। ये ऐसा भी हो सकता है कि वो आ, मतलब it has not fulfil the minimum standard और उसकी वजह से वो हार्मफुल हो सकता है, या फिर उसमें हार्मफुल कंटामिनेंट्स हो सकते हैं, तो इसलिए आ, उनको भी हमको permit लेना पड़ता है और परमिशन के दौरान we have to give the detail justification like how it has been manufactured, what is the quality standard, what is the quality parameter has been checked etcetera. ठीक है, इसके बाद आपका आता है आठवां नंबर में medical devices and diagnostic kits. ये भी हमारे आ, मतलब आ, वो होने वाली चीज़ हैं जिनको हमको परमिशन लेना पड़ता है। Like diagnostic kits, test kits जो होते हैं for disease like H I V और maybe for diabetes, need regulatory approval before they can be imported. ठीक है, तो ये इस टाइप की चीज़ों को भी हमको अप्रूवल लेना पड़ता है। पर्सनल केयर प्रोडक्ट्स जैसे कि सनस्क्रीन्स हो गया, which containing active ingredient like oxybenzone need import permits. तो ऑक्सीबेंजोन वाले जो इंग्रेडिएंट उसमें हैं सनस्क्रीन वगैरह में या फिर अदर पर्सनल केयर के लिए जो यूज होता है, तो that also required a permission from the governmental authorities, right. तो यह है आपका आ, आ, क्या बोलना चाहिए, Import Underlicense or permits, राइट। तो यह नोट्स आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। अगर आप चाहें तो डायरेक्ट इसी नोट्स से पढ़ सकते हैं, नहीं तो अपना खुद का नोट्स भी बना सकते हैं by adding some more information. अगर आप जी पैट की तैयारी कर रहे हैं और आपको डीप नॉलेज चाहिए तो आप स्टैंडर्ड बुक भी रिफ़र कर सकते हैं। दिस नोट्स और video is for the understanding purpose. Thank you, all the best.